हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने माइकल चैनल पर। मैं हूं कमलेश। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे IF function के बारे में, जो कि एक लॉजिकल फंक्शन है और एक बहुत ही पावरफुल फंक्शन है जिसका Excel में बहुत ज़्यादा यूज होता है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि बिल्कुल भी इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, लास्ट तक बने रहिएगा। तो ये आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। तो जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि IF function जो है बहुत ही पावरफुल फंक्शन है, इसका जो है कई कंडीशन में हम लोग Excel में यूज करते हैं। तो चलिए सीखते हैं। तो मैं आपको तीन चार एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा कि कैसे IF function का आप Excel में यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैंने कुछ नेम के कुछ नेम का यहाँ रिकॉर्ड बना रखा है। आप देख रहे होंगे कि नेम का कॉलम है जिसमें मनीष, रमेश, रोशन, किशन, इस तरह के कई नेम हैं। तो अभी यहाँ पर मैं एक जस्ट एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ कि IF function का Excel में क्या काम होता है। तो यहाँ पर मैं चाह रहा हूँ कि जहाँ पर रोशन अगर कहीं इसको मिले तो वहाँ पर हम रखें मैच या कुछ भी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। बस मैं एग्जांपल के लिए आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। तो चलिए सीखते हैं। तो यहाँ पर मैं equal to if logical test पूछ रहा है, तो लॉजिकल टेस्ट हमारा हम सेलेक्ट करना पड़ेगा हमें कोई रेफरेंस, ठीक है। तो यहाँ पर लॉजिकल टेस्ट में क्या जैसे बता रहा था आपको कि मैं यहाँ चाह रहा हूँ कि रोशन, ये मैंने मेरा लॉजिकल टेस्ट हो गया रोशन। अब मैं चाह रहा हूँ कि रोशन जहाँ भी इसको मिले इस डेटा के अंदर, तो वहाँ पर हमें क्या चाहिए, मैच या जो भी अपने हिसाब से आप रखें। तो मैं जैसे यहाँ लिख देता हूँ फॉर एग्जांपल मैच। अगर ये मेरा लॉजिकल टेस्ट अगर मैच होता है, यानी कि वैल्यू अगर इफ़ ट्रू होती है, तो उस केस में मुझे यहाँ पर रोशन के आगे वो डेटा दिख जाए मैच का। अगर वैल्यू फॉल्स, अगर डेटा अगर मैच नहीं होता है, रोशन अगर जी इस कॉलम में अगर कहीं इसको अगर नहीं फाइंड आउट होता है, तो उस केस में मुझे यहाँ दिख जाए नॉट मैच. तो मैं जस्ट एग्जांपल के लिए यहाँ पर बता रहा हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी यहाँ पर रख सकते हैं। तो ये फंक्शन हमारा यहाँ लग गया है। मैं इसको क्लोज करता हूँ और इंटर प्रेस किया मैंने, इसको मैं डबल क्लिक करूँगा तो आप देखिए कि यहाँ पर हुआ क्या है इस फंक्शन के थ्रू। जहाँ इसको रोशन मिला वहाँ इसने मैच यूज किया, और जहाँ पर इसको रोशन, जहाँ जहाँ इसको रोशन दिखा तो वहाँ पर इसने इसको मैच किया। अब इन केस में अगर रोशन यहाँ भी टाइप करता हूँ तो आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे ये मैच शो कर रहा है। तो ये तो मैंने आपको एक सिंपल बताया कि मैच फंक्शन Excel में यहाँ पर कैसे काम कर रहा है। इसी तरह मैं यहाँ पर कोई वैल्यू लिखता हूँ, मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने वैल्यू लिखी कुछ ट्वेल्व थाउजेंड, या मैंने यहाँ लिखा थर्टी थाउजेंड, और यहाँ मैंने लिखा फिफ्टीन थाउजेंड।
सिक्सटीन थाउजेंड। तो ये मैं इसको फ़ॉन्ट सबका साइज़ एक सा कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक दूसरा एग्जाम्पल को थोड़ा समझा रहा हूँ कि इफ़ का यहाँ पर क्या काम होगा। तो यहाँ पर हमारे पास वैल्यू आ गई है पूरी। इस वैल्यू के अंदर आप देख रहे होंगे कहीं कहीं हमारे पास यहाँ पर डेटा ब्लैंक है। अब क्या होता है कि अभी तो ये छोटा डेटा है हमारे पास, कभी क्या होता है कि Excel में बहुत बड़ा डेटा होता है आपके पास, और वहाँ पर ऐसा डेटा अगर आपके पास आता है तो उसमें आपसे आप ब्लैंक कैसे यहाँ फाइंड आउट करेंगे, तो उसके लिए यहाँ पर आप IF function का यूज कर सकते हैं। चलिए इसको सीखते हैं। तो यहाँ पर इक्वल टू हमने टाइप किया IF, लॉजिकल टेस्ट हमारा ये रहेगा, रेफरेंस देना आपको इक्वल टू। अब यहाँ पर बात हो रही है ब्लैंक की, तो मैं यहाँ ब्लैंक का एक साइन दे दूँगा, ठीक है, इसको कॉमा। अब यहाँ पर अगर इसको, अगर मैंने यहाँ कंडीशन क्या दी कि अगर यहाँ इसको कोई अगर ब्लैंक मिलता है इस कॉलम के अंदर, तो वहाँ पर हमें रिजल्ट क्या चाहिए, आपको जो भी यहाँ शो करना है वो आप यहाँ दे सकते हैं। तो मैं यहाँ चाह रहा हूँ कि अगर ये वैल्यू यहाँ मैच होती है तो मुझे यहाँ डेटा निकल के मिल जाए ब्लैंक। अगर इसके अकॉर्डिंग अगर लॉजिकल टेस्ट अगर फेल होता है तो उस केस में मुझे क्या चाहिए, नॉट ब्लैंक। तो मैं यहाँ टाइप करूँगा नॉट ब्लैंक। यहाँ तक आपको समझ में आ गया कि क्या किया, क्या हुआ क्या है कि मैंने यहाँ पर इसका रेफरेंस दिया है और यहाँ मैंने ये लॉजिकल टेस्ट लगाया कि अगर इसको ब्लैंक दिखे इस कॉलम के अंदर और वहाँ पर अगर ये वैल्यू मैच होती है तो वहाँ पर हमें रिजल्ट निकाल के देते ब्लैंक, और अगर इसको वहाँ पर अगर कोई ब्लैंक नहीं दिखता है या कहीं पे वैल्यू दिखती है तो वहाँ पर आए नॉट ब्लैंक. तो ये हमारी कंडीशन यहाँ लग चुकी है। मैं इसको यहाँ पर क्लोज करूँगा और सिंपल ये मैंने यहाँ किया और इसको मैं ड्रैग इस तरह से ये। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स हुआ क्या है कि जहाँ पर वैल्यू इसको मिली वहाँ इसने नॉट ब्लैंक लिख दिया, और जहाँ देखो ब्लैंक है तो वहाँ पर ब्लैंक का हमें इस तरह से यहाँ पर डेटा निकल के आ गया। तो ये देखिए फ्रेंड्स इस फंक्शन का जो है बहुत ही अच्छा मैजिक है। अब चलिए इसको एक दूसरे एग्जाम्पल की तरह समझते हैं। यहाँ पर मैं कुछ मार्क्स लिख देता हूँ, forty five, sixty, sixty seven, fifty six and seventy five, forty five. तो ये मैंने कुछ यहाँ मार्क्स लिख दिए हैं। अब यहाँ पर हम ये चाह रहे हैं कि अगर ग्रेटर देन 45 अगर हो तो वो पास है, ठीक है। अगर लेस देन इससे हो, 45 से नीचे हो, तो यहाँ पर क्या है वो फेल हो जाए। एक मैं जस्ट एग्जांपल के बता रहा हूँ। तो यहाँ पर जैसे कि हमारे पास डेटा है नहीं, तो मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ और thirty, forty, thirty four, thirty two, तो ये डेटा मैंने इस तरह से बना दिया। कंडीशन आप समझ गए कि यहाँ पर ग्रेटर देन अगर हमारे पास हो तो वहाँ पर वो पास आ जाए, और अगर लेस देन हो 45 से नीचे तो वहाँ पर फेल आ जाए। तो इसको हम कैसे करेंगे, चलिए सीखते हैं। इफ़, ठीक है, तो यहाँ पर हमने इफ़ लॉजिकल ले लिया। अब यहाँ पर ग्रेटर देन हमारी कंडीशन क्या है, 45, तो यहाँ हम टाइप करेंगे 45। अगर, अगर वैल्यू मैच होती है तो हम यहाँ चाह रहे हैं पास, अगर नहीं होती है तो हम यहाँ चाह रहे हैं फेल। तो मैं ड्रैग करके दिखाता हूँ आपको कि इस फंक्शन ने क्या काम किया है। तो यहाँ पर अब यहाँ पर देखिए कि इन दोनों का साइन क्या है। यहाँ पर ये रिजल्ट गलत क्यों दिखाया, क्योंकि यहाँ पर हुआ क्या है कि हमने कंडीशन यहाँ क्या रखी है, साइन हमारा यहाँ ग्रेटर देन का, तो हमें यहाँ पर साइन भी लगाना पड़ेगा यहाँ पर ग्रेटर देन का। तो ये मैं जैसा आपको एग्जाम्पल दिखा रहा हूँ कि ये फंक्शन कैसे काम करता है। तो अगर मैं इसको यहाँ पर ये लेस देन दिखाया तो ग्रेटर देन मैंने रखा, और इसको मैं अब देखते हैं, इसको ड्रैग करते हैं हम नीचे तक। तो ये देखिए, ये साइन का मैंने इसलिए दिखाया आपको क्योंकि यहाँ पर देखिए पहले मैंने क्या किया था, अंडू करता हूँ मैं। अंडू में मैंने पहले क्या किया था, यहाँ पर मैंने लेस देन का साइन लगाया था, ये वाला, मतलब 45 से नीचे अगर हो जाए तो पास हो जाए, और अगर नहीं हो तो फेल हो जाए। तो यहाँ पर देखिए आप 45 से जैसे 45 तो, तो इसने पास दिखाया, ठीक है। ये देखिए 32, अभी ये इसके हिसाब से मैं एक बार फिर से आपको बताता हूँ कि इसने हमें, हमें चाहिए, हमें चाहिए कि 45 से प्लस हो तो पास और 45 से नीचे हो तो फेल। तो उस केस में हम यहाँ इफ़ करेंगे यूज, ये हमारा होगा लॉजिकल। अब यहाँ पर ग्रेटर देन हमें लगाना पड़ेगा क्योंकि कंडीशन क्या है यहाँ पर ग्रेटर देन 45 तो पास, तो हम यहाँ पर लिख देंगे टाइप 45। अगर ये वैल्यू मैच होती है तो उस केस में हम यहाँ लिखेंगे पास। अगर ये वैल्यू ये मैच नहीं होती है तो हमें क्या चाहिए वहाँ पर फेल, यानी कि उससे अगर नीचे डेटा आएगा तो वहाँ पर आएगा फेल।
अब मैं इसको ड्रैग करता हूँ। अब ये देखिए फ्रेंड्स कि यहाँ 45 से यहाँ तक, ये देखिए जो हमें चाहिए था वो यहाँ पर ये हमारा डन हो गया रिजल्ट। 45 से प्लस हमें चाहिए था कि जो भी जिनके मार्क्स हो वो पास यहाँ शो कर दे, और जो 45 से नीचे मैंने जैसे बताया तो 45 तक तो इसलिए पास दिखा रहा है क्योंकि 45 उसका लास्ट हुआ है, तो इसलिए अब नीचे की बात हो रही है तो ये हैं जो इनकी फेल है। तो ये यहाँ तक आपको समझ में आ गया। तो एक मैं फंक्शन और आपको दिखाता हूँ इसमें और हम क्या कर सकते हैं। इफ़ के थ्रू हम जो है बहुत कुछ डेटा अपने अकॉर्डिंग यहाँ ला सकते हैं। अब यहाँ पर तो क्या था कि हमने सिंगल इसको यूज किया है। अब फॉर एग्जांपल मेरे पास मैं यहाँ पर रैंड बिटवीन यूज करूँगा क्योंकि वैल्यू टाइप करनी है। तो 32 से मैं ले रहा हूँ यहाँ पर सेवेंटी एट तक, तो ड्रैग करता हूँ मुझे जहाँ तक भी इसकी नीड है। तो ये वन टाइम में मैंने यहाँ पर ये यूज किया फंक्शन, तो इस तरह से डेटा मेरे पास आ गया है। मैं इसको वैल्यू में पेस्ट कर लेता हूँ, पेस्ट इस, और कभी भी आप फंक्शन यूज़ करते हैं तो उसमें आपको ये याद रखना है कि इसको आपको वैल्यू में पेस्ट करना है, क्योंकि अगर आप वैल्यू में पेस्ट नहीं करेंगे तो फंक्शन जो है नहीं हटता। तो अभी ये फंक्शन हमारा हट चुका है। तो यहाँ पर हम कंडीशन ये रखते हैं कि अगर यहाँ पर हमारे पास क्या है डेटा, हम पहले समझ लेते हैं कि डेटा की क्या है हमारे पास है। तो यहाँ पर हम ले रहे हैं कि अगर लेस देन है, सॉरी फिफ्टी से अगर नीचे हो डेटा हमारे पास, यानी कि फोर्टी फाइव ले लेता हूँ मैं, तो यहाँ पर ग्रेड आ जाए उसका सिक्स, ठीक है। और अगर फिर यहाँ पर हम ले रहे हैं कि फिफ्टी, अब फोर्टी फाइव से बराबर अगर हम लें यहाँ पर सिक्सटी, तो यहाँ पर आ जाए बी, और उससे अगर ऊपर हो, सिक्सटी से अगर डेटा ऊपर है तो हमारे यहाँ कंडीशन मिल जाए ए। अब यहाँ पर समझिए फ्रेंड्स कि 45 से अगर नीचे है तो उसकी ग्रेड हमें यहाँ शो हो जाए सी, और 45 से 60 के बीच में अगर डेटा है तो यहाँ पर बी, और 60 से अगर ऊपर के उसके मार्क्स हैं तो यहाँ पर हो जाए ए। तो चलिए सीखते हैं इसको। इफ़, अब यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, जो ये वाली पॉजिटिव वैल्यू है ये पहले हमें यहाँ लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ 60, अगर वैल्यू मैच हो तो यहाँ पर आ जाए ए। फिर हम इसी में यही सेम फंक्शन यूज़ करेंगे इफ़। नेक्स्ट हमारा क्या है, वैल्यू मुझे दिख नहीं रही है, चलिए हम ले लेते हैं। आ, पहला हमने सिक्सटी, सॉरी ये हमने लिया सिक्सटी, फिर इसके बाद अब हमें चाहिए, चलिए फिफ्टी ले लेते हैं। तो हम यहाँ चाह रहे हैं बी हो जाए उस ग्रेड में, और अगर नहीं नहीं यहाँ पर थोड़ा ये मुझे एक मिनट रुको, फिर से देखते हैं इसको। कंडीशन सीधी सीधी रखते हैं, इफ़ फोर्टी फाइव, ठीक है, सी, और फिर हम दूसरा टाइप करेंगे इफ़। अब यहाँ इफ़ हम कई यूज कर रहे हैं, आ, क्या रखना है मुझे, सिक्सटी रख देता हूँ मैं, चलिए ठीक है। फिर हमें टाइप करेंगे बी, और उसके बाद तो जो भी आए वो हो जाए यहाँ पर ए, ठीक है। तो यहाँ पर हम तीन बार इसको क्लोज करेंगे क्योंकि हमने तीन बार यहाँ पर इफ़ कंडीशन यूज किया है। लेट्स सी, देखते हैं कि इसने काम किया कि नहीं किया। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं कि 45 से नीचे अगर देखते हैं हम, तो 45 से नीचे हमारा डेटा था ये वाला, एक ही है जो इसने यहाँ दिखाया इसका सी ग्रेड। और 45 से 60 के बीच में अगर मैंने क्या लिया था, आई थिंक मैंने लिखा था 60। अब 60 वाले को इसने दिखाया बी, तो बी हमारा है ये वाला, ठीक है। और ये फिर अब 60 से प्लस जितना था उसको मैंने, मैं चाह रहा था कि वो ग्रेड आ जाए उसका यहाँ पर ए, तो ये देखिए उसका यहाँ पर आप ग्रेड देखिए, आपको इस तरह से यहाँ पर डेटा मिल गया है। बस इसमें थोड़ा आपको ये याद रखना है कि जो आप चीज़ चाह रहे हैं वो पहले आपको डेटा समझना होगा। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स कि 45 से नीचे मैंने रखा था, तो यहाँ पर आप देखिए एक ही रिकॉर्ड है 60। अब मैं यहाँ पर अगर, आ, 40 करता हूँ, ठीक है, तो ऑटोमेटिक वो डेटा आपका ऑटोमेटिक चेंज होता रहेगा। यहाँ पर 35 करूँगा तो ये भी सी आपको नज़र आएगा इस तरह से। और यहाँ पर मैंने कंडीशन रखी थी 60 कि, आ, 50 से 60 के बीच में अगर डेटा हो तो वहाँ पर हमें यहाँ पर बी दिख जाए, जो कि आपको यहाँ नज़र आ रहा है इस तरह से। और यहाँ पर भी हमारी लास्ट कंडीशन क्या थी, 60 से अगर डेटा अगर जा-, जो वैल्यू है ज़्यादा हो तो उस केस में हमें यहाँ दिख जाए उसका जो क्या कहते हैं रिजल्ट आ जाए ए। तो मैंने यहाँ फ्रेंड्स आपको दो तीन तरह से समझाया कि कैसे आप जो है इस लॉजिकल फंक्शन का एक्सेल में यूज कर सकते हैं। तो इफ़ का मैंने आपको जैसे तीन चार एग्जाम्पल बताए हैं, इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं।
इसका कई जगह यूज होता है, कभी वीलुकअप के साथ भी यूज़ कर सकते हैं इसको आप, कई जगह जिस तरह से भी कंडीशन है तो इसको आप अपने अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं। तो आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो वैसे अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और इस वीडियो को शेयर करें फ्रेंड्स। जितने भी आप लोगों से इसको शेयर करेंगे तो उनको भी इस तरह का नॉलेज मिलेगा। तो आप चाह रहे हैं कि अगर आपको इस तरह के नए नए वीडियो देखने को मिल सकें तो इस चैनल को बिल्कुल आप Subscribe करना ना भूलें। और अगर आपको इस इस फंक्शन से रिलेटेड अगर कोई भी अगर आपको डाउट है, कहीं पर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आ रही है तो कमेंट बॉक्स में अपना आप क्वेश्चन ले सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर करूँगा। Thank you.